नहाने के बाद पहनते हो अंगा, कहाँ से निकलती है नदी? गंगा। जी हाँ साथियों, जैसा कि आप जानते होंगे, बहुत से लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि गंगा नदी निकलती कहाँ से और कहाँ कहाँ से होकर गुजरती है, और तो और गंगा नदी का पानी इतना शुद्ध क्यों रहता है, इन सब के बारे में हम जानने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले गंगा नदी के बेसिक के बारे में जान लेते हैं। देखिए, गंगा नदी जो कि भारत की सबसे पवित्र और शुद्ध नदी मानी जाती है। गंगा नदी भारत की सबसे लंबी नदी है और गंगा नदी की लंबाई 2525 किलोमीटर लगभग है। गंगा नदी भारत के पांच राज्यों से होकर गुजरती है। पहला है यूके यानी कि उत्तराखंड, वो अमेरिका वाला यूके नहीं, यूके यानी कि उत्तराखंड। दूसरा यूपी यानी कि उत्तर प्रदेश, तीसरा बिहार, चौथा झारखंड और पांचवा वेस्ट बंगाल। इन पांच राज्यों से होकर गंगा नदी गुजरती है। बहुत से लोग सोचते हैं ये झारखंड से होकर नहीं गुजरती, लेकिन झारखंड से भी होकर गंगा नदी गुजरती है, क्योंकि गंगा नदी जो रहती है वो झारखंड से एकदम टॉप से होकर गुजरती है, यानी कि मुड़वा से गुजर जाती है झारखंड के। तो पांच राज्यों से होकर गुजरती है गंगा नदी। दो देश से होकर गुजरती है गंगा नदी, पहला भारत, दूसरा बांग्लादेश। गंगा नदी जो है इतनी शुद्ध इसलिए मानी जाती है क्योंकि इसके अंदर एक क्वालिटी है, खुद को स्वतः साफ कर लेती है। यानी कि अगर हम लोग उसमें गंदगी ना डालें तो गंगा नदी ऑटोमेटिक साफ हो जाएगी कुछ दिनों के अंदर। अब जैसा कि आप जानते हो कि जब लॉकडाउन लगा था, लॉकडाउन के दौरान गंगा नदी एकदम साफ हो गई थी, क्योंकि हम लोग बाहर निकल नहीं रहे थे, गंदगी कर नहीं रहे थे। देखिए, बहुत से लोग सोचते हैं कि गंगा नदी जब खुद को साफ कर लेती है तो ये गंदी होती क्यों है? असल में ये गंदी इसलिए होती है हम लोग की वजह से। पूरे शहर का कचरा नदी में जाता रहेगा, कोई खिखारेगा तो उसे थूक देगा, कोई नाक उक निकालेगा तो उसे थूक देगा। तो क्या होगा, जब इतनी गंदगी हम लोग फेंकेंगे नदी में तो गं-, नदी तो गंदी होगी ही। अब नदी अपने आप को साफ करते हुए जा रही है, लेकिन फिर से पीछे से गंदगी आ जा रही है तो कहाँ साफ कर पाएगी। सरकार भी गंगा नदी को साफ कराने में बहुत सारा करोड़ों रुपए खर्च करती है, लेकिन इस सब का कोई फ़ायदा नहीं रहता, क्योंकि कितना साफ करेगी जब पीछे से गंदगी आ ही रही है। और गंगा नदी तब तक साफ नहीं होगी जब तक हम लोग सतर्क नहीं होंगे। अब जैसा कि आप जानते हो, गंगा नदी के अंदर एक क्वालिटी होती है, खुद को स्वतः साफ कर लेती है। अब ये क्वालिटी आई कहाँ से गंगा नदी के अंदर? तो गंगा नदी के अंदर पाया जाता है एक वायरस, उस वायरस का नाम है बैक्टीरियोफेज वायरस। यह गंगा नदी के पानी में पाया जाता है बैक्टीरियोफेज वायरस। यह वायरस जो रहता है गंगा नदी के अंदर जितनी भी गंदगी उनको मारने का काम करता है। इसीलिए जब आप गंगा नदी में नहाने जाते हो तो एक आध बोतल में गंगा नदी का पानी ले आते हो, घर में रख लेते हो और सालों सालों तक रहता है, लेकिन गं-, गंगा नदी का पानी कभी गंदा नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि उस पानी के अंदर बैक्टीरियोफेज नाम का वायरस पाया जाता है, जो कि उसके अंदर होने वाले कीड़ों को मार देता है और तो और गंदगी को मार देता है। इसीलिए उस पानी में कभी काई हुई भी नहीं लगती, देखेंगे तो गंगा नदी का पानी इसी वायरस के कारण इतना शुद्ध रहता है। और गंगा नदी के पानी में लोग नहाने जाते हैं अपना पाप धुलने। अब आप समझ सकते हो इतनी भीड़ कहाँ <laughs> रहती है। और तो और यहाँ नहाने आते हैं बाबा साधु वाधु लोग, अब उनको क्या ज़रूरत है नहाने की? अब आप समझ सकते हो क्यों ज़रूरत है नहाने की। अब देखिए, जो गंगा नदी है, इतनी सारी क्वालिटी देखने के बाद गंगा नदी को 2008 में राष्ट्रीय नदी घोषित कर दिया गया था।
गंगा नदी में एक मछली पाई जाती है जिस मछली का नाम है डॉल्फिन। यह डॉल्फिन बहुत ही बुद्धिमान मछली मानी जाती है और इस मछली को हम, इस मछली को राष्ट्रीय जलीय जीव भी घोषित कर दिया गया था। राष्ट्रीय जीव हमारा तो टाइगर है, लेकिन ये राष्ट्रीय जलीय जीव है, यानी कि पानी के अंदर रहने वाला जीव हमारा डॉल्फिन है, जो कि गंगा नदी के पानी में पाया जाता है। डॉल्फिन एक तरीके की मछली होती है, जैसे हम लोग के यहाँ मछली पाई जाती है ना, रोहू, टेंगना, सेधरी, सौरी, मलगा, इस तरीके से हम लोग के यहाँ मछली पाई जाती है। वैसे गंगा नदी में एक मछली पाई जाती है डॉल्फिन, जो कि राष्ट्रीय जलीय जीव है। अब आप समझ गए होंगे गंगा नदी के बेसिक के बारे में। तो अब हम समझते हैं गंगा नदी कहाँ से निकलना चालू होती है। और आप यहाँ पर देख रहे होगे बहुत खचर पचर है, लेकिन एक एक करके जानेंगे फिर आपको समझ में आने लगेगा। तो शुरू करते हैं एकदम ऊपरा से। तो एकदम ऊपरा लिखा है गंगोत्री और लिखा है संतोपंथ। अब यह गंगोत्री एक ग्लेशियर है और संतोपंथ भी एक ग्लेशियर है। जिनको ग्लेशियरों नहीं पता उनको मैं बता दूं, एक पहाड़ होता है और वो पहाड़ बर्फ़ की चादर से ढका हुआ होता है, उसे हम कहते हैं ग्लेशियर। और वह ग्लेशियर का जो बर्फ़ होता है वो धीरे धीरे पिघलने लगता है। घाम उम लगेगा तो पिघलेगा ही, अब वो धीरे धीरे पिघलने लगेगा बर्फ़ तो पानी निकलेगा। तो वह जो पहाड़ से पानी धीरे धीरे रसा रसा के नीचे आने लगता है ना, वो इतना ज़्यादा पानी होता है कि वो एक नदी का रूप ले लेता है। तो यहाँ गंगोत्री ग्लेशियर से जब पानी रसा रसा के नीचे आएगा तो एक नदी का रूप ले लेगा, क्योंकि इतना ज़्यादा पानी निकलता है कि एक नदी का रूप ले लेता है, और उस नदी को हम कहते हैं भागीरथी नदी। और यहाँ संतोपंथ भी एक ग्लेशियर है, तो यहाँ से भी भैया पानी रसा रसा के नीचे आएगा तो यह भी एक नदी का रूप ले लेगा और इस नदी को हम कहते हैं अलकनंदा नदी। और यह जो गंगोत्री है, गंगोत्री का हम एक नाम से और जानते हैं जिसको कि हम कहते हैं गौमुख। चाहे आप गौमुख ग्लेशियर कहिए, चाहे आप गंगोत्री ग्लेशियर कहिए, दोनों एक है, समझ गए। अब यहाँ पर आते हैं हम संतोपंथ पर। संतोपंथ से भैया निकलता है अलकनंदा नदी। अलकनंदा नदी में बहुत सारी नदियाँ आकर मिल जाती हैं, यानी कि इसकी सहायक नदी बन जाती हैं, यानी कि इसकी ट्रिब्यूटरी बन जाती हैं। तो अलकनंदा नदी धीरे धीरे जैसे जाती है तो मजक नदी आकर इससे जुड़ जाती है। अब उसके बारे में हम समझ लेते हैं। अलकनंदा नदी जैसे हल्का से नीचे आएगी ना, दरिये एक ठो नदी आ जाती है और उस नदी का नाम रहता है धौली गंगा नदी। धौली गंगा नदी आकर मिल जाएगी अलकनंदा नदी से। तो जहाँ पर दो नदियाँ मिलती हैं उसे हम कहते हैं प्रयाग, जैसा कि आप जानते होंगे। तो यहाँ पर दो नदियाँ मिली हैं, धौली गंगा और अलकनंदा, तो इसको इस पॉइंट को हम कहेंगे प्रयाग। और प्रयाग का भी एक नाम होता है, तो यहाँ पर हम कहेंगे इसको विष्णु प्रयाग, समझ गए। अब उसके बाद धीरे धीरे अलकनंदा नदी और नीचे आएगी, फिर दरिया एक ठो नदी मिल जाती है और उस नदी का नाम रहता है नंदाकिनी नदी। अब यहाँ पर दो नदी मिली तो इसको भी हम प्रयाग कहेंगे और उस प्रयाग का भी नाम होगा, तो यहाँ पर इसका नाम होता है नंद प्रयाग, क्योंकि यहाँ पर नंदाकिनी नदी जुड़ी है इसलिए इसको हम नंद प्रयाग कहते हैं। फिर उसके बाद अलकनंदा नदी धीरे धीरे नीचे आएगी और यहाँ पर फिर एक नदी आ जाती है और उस नदी का नाम है पिंडार नदी। और पिंडार नदी जहाँ पर जुड़ती है उसको हम कहते हैं कर्ण प्रयाग। फिर उसके बाद अलकनंदा नदी धीरे धीरे नीचे आएगी और यहाँ पर भी एक पॉइंट आता है जहाँ पर एक नदी और आगे जुड़ जाती है और यह नदी इधर से ना आने के बजाय इधर से आए रहती है बिचवा में से, और इस नदी का नाम रहता है भैया मंदाकिनी नदी। अब देखिए यहाँ पर बहुत लोग कंफ्यूज हो, जा, हो जाते हैं नंदाकिनी और मंदाकिनी में। तो मंदाकिनी अलग है, नंदाकिनी अलग है। नंदाकिनी इधर है, मंदाकिनी उधर है।
तो मंदाकिनी नदी आकर जुड़ जाएगी अलकनंदा से, और यहाँ पर दो नदियाँ मिली तो इसके लिए उसको हम प्रयाग कहेंगे, और इस प्रयाग का नाम रहेगा रुद्र प्रयाग। समझ गए। अब फिर उसके बाद अलकनंदा नदी धीरे धीरे नीचे आएगी और यहाँ पर भी एक नदी आकर इधर से जुड़ जाती है, और इस नदी को अगर आप ध्यान से देखोगे ये तो हमारी भैया भागीरथी नदी है, यानी कि भागीरथी नदी और अलकनंदा नदी यहाँ पर आकर जुड़ गई। और जहाँ पर भागीरथी और अलकनंदा नदी आकर जुड़ जाती हैं उस पॉइंट को हम कहते हैं देवप्रयाग। तो जहाँ पर भागीरथी और अलकनंदा नदी का मिलन होता है उसको हम कहते हैं देवप्रयाग। और यही आपके पांच मुख्य प्रयाग हैं। जैसा कि आप सुनोगे हमारे पांच मुख्य प्रयाग हैं, वो प्रयाग कौन कौन से हैं? तो यही पांच मुख्य प्रयाग हैं, जैसा कि आप देख सकते हो एक दो तीन चार पाँच। एक है विष्णु प्रयाग, नंद प्रयाग, कर्ण प्रयाग, रुद्र प्रयाग, देवप्रयाग। यह पांच मुख्य प्रयाग क्वेश्चन पूछ लेता है एग्जाम में। कैसे क्वेश्चन पूछता है कि पिंडार नदी किस नदी से जुड़ी है और उस प्रयाग का क्या नाम है, तो भैया आपको याद रहना चाहिए कर्ण प्रयाग। इस तरीके से क्वेश्चन पूछता है, तो आपको यह पर ध्यान से याद कर लेना पड़ेगा कि कौन सी नदी कहाँ पर आग जुड़ी है और उस प्रयाग का क्या नाम है। समझ गए। यानी कि नंदाकिनी नदी आकर जुड़ी है अलकनंदा से, तो उस प्रयाग का नाम क्या है, तो आप क्या क्या कहोगे, नंदा नंद प्रयाग। तो इस तरीके से आपको याद करना पड़ेगा इसको। तो ये पांच आपके मुख्य प्रयाग हैं और इसमें सबसे जो बड़ा प्रयाग माना जाता है वो माना जाता है देवप्रयाग, क्योंकि यहाँ पर दो मेन नदियाँ आग जुड़ती हैं, एक अलकनंदा नदी जो कि इतनी बड़ी है और एक भागीरथी नदी यहाँ पर आग जुड़ती है, इसको हम देवप्रयाग कहते हैं। और जब देवप्रयाग से ही पानी आगे जाने लगता है नदी का, वहीं से हम कहना चालू कर देते हैं गंगा। इसके पहले तो हम कहते हैं भागीरथी और इसके पहले इधर हम कहते हैं अलकनंदा। समझ गए। और जब देवप्रयाग से ही पानी आगे जाने लगता है उसी को हम कहने लगते हैं, उस नदी को हम कहने लगते हैं गंगा नदी। समझ गए। तो अगर पूछ ले गंगा नदी कहाँ से निकलती है, तो देवप्रयाग से। यानी कि गंगा नदी कब हम गंगा नाम कहना चालू कर देते हैं, तो देवप्रयाग। और देवप्रयाग भी स्थित है हमारा गढ़वाल। गढ़वाल एक जगह का नाम है जो कि उत्तराखंड में है। यानी कि देवप्रयाग यानी कि गढ़वाल से पानी जब आगे जाने लगेगा तब हम गंगा नदी कहना चालू कर देते हैं। और यह जो गढ़वाल है उत्तराखंड में है, यानी कि इसके पहले भी जितना एरिया है ये सारा उत्तराखंड में ही स्थित है। समझ में आ गया। यह गढ़वाल भी उत्तराखंड में ही स्थित है और देवप्रयाग भी उत्तराखंड में स्थित है। और देवप्रयाग यानी कि गढ़वाल से जब पानी आगे जाने लगता है तो हम गंगा नदी कहना चालू कर देते हैं। तो यहीं पर क्वेश्चन बनाएगा, कहेगा कि ये कि गंगा नदी नाम हम कब कहना चालू कर देते हैं, तो वहाँ पर आपको देवप्रयाग ना देके गढ़वाल दिए रहेगा, तो आप गढ़वाल मारोगे आंसर। समझ गए। और कभी कभार पूछता है कि गंगा नदी किस ग्लेशियर से निकलती है, तो गढ़वाल तो ग्लेशियर है नहीं, ये तो जगह का नाम है। देवप्रयाग ये तो प्रयाग है, ग्लेशियर तो है नहीं। ग्लेशियर तो हमारा गंगोत्री और संतोपंथ है। तो अगर गंगोत्री, गंगोत्री का नाम दूसरा है गौमुख, या फिर गौमुख या फिर गंगोत्री या तो संतोपंथ दिया तो उस पर आप आंसर मारोगे। समझ गए ना। अगर ग्लेशियर पूछ ले, और अगर पूछ ले कहाँ से नाम हम कहना चालू करते हैं, तो भैया हम नाम यहीं से कहना चालू करते हैं गढ़वाल से। हालांकि जो उत्तराखंड वाले हैं इसके पहले से ही गंगा नदी कहना चालू कर देते हैं, क्योंकि वो लोग मेन इसी को ही मानते हैं। लेकिन सब लोग यहाँ से मानना, मेन यहीं से माना जाता है, गंगा नदी यहीं से निकली है देवप्रयाग यानी कि गढ़वाल से, क्योंकि यहाँ पर पांचों प्रयाग का मिलन हो जाता है और फिर यहाँ से पांचों प्रयाग का पानी आगे जाने लगता है। और यह जब पानी आगे जाने लगेगा धीरे धीरे ये गंगा नदी रहेगी और यह धीरे धीरे एंटर कर जाएगी हमारे यूपी यानी कि उत्तर प्रदेश में। और उत्तर प्रदेश में भी धीरे धीरे जब आगे जाएगी तो यहाँ पर एक नदी और आ जाती है और इस नदी का नाम रहता है रामगंगा। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन बनता है रामगंगा से बहुत ज़्यादा। क्या क्वेश्चन बनता है? क्वेश्चन ये बनाएगा कि गंगा नदी की सबसे पहली सहायक नदी यानी कि ट्रिब्यूटरी कौन सी है? तो वो है भैया रामगंगा। और बहुत से लोग सोचेंगे कि धौली गंगा है। क्यों धौली गंगा है? क्योंकि बहुत क्योंकि उत्तराखंड वाले लोग यही सोचते हैं कि यही उनका गंगा नदी है, तो वो लोग पहले यही सोच लेंगे, हालांकि ये नहीं है। देखिए गंगा नदी की सबसे पहली सहायक नदी ये रामगंगा, क्योंकि हम गंगा यहाँ से कहना चालू कर रहे हैं, ना कि इसके पहले से, समझ गए ना। तो गंगा नदी यहाँ से चालू हो रही है, तो यहाँ से इसकी सबसे पहली सहायक नदी रामगंगा है। और फिर उसके बाद हम आगे जाएंगे, आगे जाएंगे तो आ जाता है हमारा प्रयागराज, यानी कि जिसको पहले हम इलाहाबाद कहते थे। तो प्रयागराज में जैसा कि आप जानते हो, प्रयागराज इसको इसलिए कहते हैं क्योंकि ये प्रयागों का राज है, यानी कि यहाँ पर भी एक नदी आकर मिलती है और उस नदी का आ, उस नदी का नाम है भैया यमुना। यमुना नदी जो है बहुत बड़ी नदी है। और यहाँ पर भी क्वेश्चन ये बनाएगा कि गंगा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है। तो सहायक नदी का मतलब ट्रिब्यूटरी, यानी कि कोई नदी उसमें आकर मिली हो। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो रामगंगा खाली इतने बड़ी है और कुल नदी छोट छोट हैं, लेकिन यमुना नदी देख लोगे थे यहाँ से आई है, इतनी बड़ी सहायक नदी। तो इसलिए गंगा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी मानी जाती है यमुना। और यमुना नदी निकलती है यमुनोत्री से। यमुनोत्री क्या है? ग्लेशियर है। ग्लेशियर से वहीं पानी पिघलता है तो यहाँ से एक नदी का निर्माण हो जाता है जिसको हम कहते हैं यमुना। अब यह जो यमुना नदी धीरे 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 आगे आती है और इसकी भी कई सहायक नदी हैं। एक सहायक नदी का नाम है चंबल और एक सहायक नदी का नाम है बे बेतवा और तीसरी सहायक नदी का नाम है केन। अब यहाँ पर इन तीनों में से क्वेश्चन ज़्यादातर इसी से पूछता है चंबल नदी से, क्योंकि चंबल नदी में पाया जाता है घड़वाल। घड़वाल क्या होता है? मगरमच्छ देखे हो ना, मगरमच्छ का जो चोचवा आगे होता है थुथुरवा, उसे खाली इसे पचका दो, पचकाने के बाद वो बन जाता है घड़वाल। तो यही है घड़वाल, समझ गए। और अभी भी नहीं याद हो तो इस तरीके से याद करो, जब लड़कियाँ सेल्फी लेती हैं फिर क्या करती हैं इसे, तो क्या करती हैं, घड़वाल की तरह मुँह आगे आ जाता है। तो घड़वाल इसी तरह का होता है, यानी कि घड़वाल भी पिछले जन्म में खूब सेल्फी लिया होगा, उसका मुँह ऐसा हो गया। <laughs> समझ गए। और एक बार क्वेश्चन ये पूछा था कि अगर आपको घड़वाल देखने का मन है तो कहाँ जाओगे? तो चंबल नदी के पास जाओगे। उसमें भले चाहे जू दिया हो, लेकिन अगर चंबल नदी दिया है तो आप चंबल नदी के पास ही टिक लगाओगे। देखिए चंबल नदी, बेतवा नदी, केन नदी, याद करना तो ऐसे याद करिए। ये मान लीजिए चंबल, ये मान लीजिए बेतवा, ये मान लीजिए केन, चंबल बेतवा केन, चंबल बेतवा केन, चंबल बेतवा केन, याद हो गया ना, चंबल बेतवा केन। तो इस तरह डांस वांस करके भी याद कर सकते हो। फिर यमुना नदी जो रहेगी वो आगे जाएगी और आकर प्रयागराज में मिल जाती है गंगा नदी से।
और यहीं बन जाती है यमुना नदी, सबसे बड़ी सहायक नदी है गंगा नदी की। फिर गंगा नदी यमुना नदी को लेकर आगे बढ़ जाती है और यहाँ पर एक और नदी आ जाती है जिस नदी का नाम है गोमती नदी। और यह गोमती नदी जैसा कि जानते हो जो हम उत्तर प्रदेश का कैपिटल है लखनऊ, लखनऊ जो है वो गोमती नदी के ही तट पर स्थित है। गोमती नदी आ जाती है गंगा नदी से यहाँ पर मिल जाती है और यहाँ से गोमती नदी और गंगा नदी दोनों आगे चली जाती है। और यहाँ से अब गंगा नदी जाएगी बिहार में जाएगी, फिर झारखंड में जाएगी, उसके बाद उसके बाद कहाँ जाएगी, वेस्ट बंगाल में जाएगी, उसके बाद बांग्लादेश बांग्लादेश होकर चली जाएगी समुद्र में। समझ गए कहाँ से गंगा नदी निकलती है। तो यहीं पर आपको मेन ध्यान देना है। अगर पूछे कहाँ से गंगा नदी नाम कहना चालू होता है तो वो तो भैया देव प्रकार, देव प्रयाग और या फिर गढ़वाल से। समझ गए। देखिए गढ़वाल जो है वो स्थान का नाम है और यहीं पर ही देवप्रयाग स्थित है। और अगर पूछ ले गंगा नदी कहाँ से निकलती है, ग्लेशियर अगर पूछ लिया तो भैया गंगोत्री या फिर गौमुख लगाओगे। अगर संतोपंथ दिया तो संतोपंथ भी लगा सकते हो, लेकिन गंगोत्री और गौमुख ही दिया रहता है। तो अब आप समझ गए होंगे कहाँ से गंगा नदी निकलती है। आई होप अब आपको समझ में आ गया होगा गंगा नदी के बारे में। तो यहाँ पर होती है वीडियो एंड। वीडियो पसंद आए हो तो अपनी वाली के पास करिएगा सेंड, ताकि वो भी कुछ पढ़ उड़ ले, हमारे पवित्र नदी गंगा नदी माता जी के बारे में जान ले। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत।